तो सिर्फ और सिर्फ वीडियो बनाई और न्यूज चैनल्स पर वो चल गई। यहाँ पे सवाल ये आता है, क्या उसको अब पुलिस अरेस्ट कर लेगी? किसी भी मीडिया पर्सन ने जाकर उसकी वीडियो बनाई और ऐसे में तीन चार लोगों की उसी लाइन में या उसके आसपास जाकर वीडियोस बनाई और पूछा बैकडेट डिग्री किस तरह से मिलती है, कितने की मिलती है, कहां से मिलती है। उसके बाद जाकर कंप्लेंट कर दी क्राइम ब्रांच में या पुलिस को। पुलिस ने आकर रेड मारी, रेड मारने के बाद में उसे अरेस्ट कर लिया और भी लोगों के नाम आ गए। तो ऐसे में जो पुलिस अपनी आगे कार्रवाई करेगी, किस तरह से करेगी, किस तरह से केस चलेगा, बेल किस तरह से होगी। दोस्तों आज की अपनी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जैसे कि फेक मार्कशीट्स के बारे में या फेक डिग्रियों के बारे में, या हम बात करेंगे मान लीजिए कहीं पर कोई कंसल्टेंट काम कर रहा है, कोई institute एडमिशंस लेता है और एडमिशंस लेने के दौरान किसी ने आकर उसकी वीडियो बना ली और उससे पूछा कि बैकडेट डिग्री किस तरह से दी जाती है, किस तरह से बैकडेट डिग्रियां आप हमें दिलाओगे। वहां पर आके मीडिया ने या किसी भी एक इंसान ने आके वीडियो बना ली और यहां पर दोस्तों दो तरह से अब केस चलेंगे। पहला तो सिर्फ और सिर्फ वीडियो बनाई और न्यूज चैनल्स पर वो चल गई। यहां पे सवाल यह आता है, क्या उसको अब पुलिस अरेस्ट कर लेगी? दूसरा सवाल यह आता है, किसी भी मीडिया पर्सन ने जाकर उसकी वीडियो बनाई और ऐसे में तीन चार लोगों की उसी लाइन में या उसके आसपास जाकर वीडियोस बनाई और पूछा बैकडेट डिग्री किस तरह से मिलती है, कितने की मिलती है, कहां से मिलती है। उसके बाद जाकर कंप्लेंट कर दी क्राइम ब्रांच में या पुलिस को। पुलिस ने आकर रेड मारी, रेड मारने के बाद में उसे अरेस्ट कर लिया और भी लोगों के नाम आ गए। तो ऐसे में जो पुलिस अपनी आगे कार्रवाई करेगी, किस तरह से करेगी, किस तरह से केस चलेगा, बेल किस तरह से होगी, जो कोर्ट में जिस तरह से बेल लोगों की होती है, ट्रायल कोर्ट में, हाई कोर्ट में, supreme court में, अपने एक्सपीरियंस को हम आपके साथ साझा कर रहे हैं। इसी तरह की एक एफआईआर पर आज बात करेंगे और अपने व्यूज, अपने कमेंट्स आप जरूर बताना आपको कैसा ये वीडियो लगा। ज्यादा कुछ जानने के लिए इस एफआईआर के बारे में दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है क्रिमिनल प्रैक्टिस और मेरा नाम है Virender Verma. दोस्तों एफआईआर कुछ इस तरह से है, मैं दो एफआईआर की इसके अंदर बात करूंगा। पहली एफआईआर तो मैं आपसे ये बात करूंगा कि क्या इसमें एफआईआर हुई भी होगी कि मान लीजिए कोई मीडिया पर्सन कोई भी आया, जी न्यूज से कोई भी आया, उसने किसी एक कंसल्टेंट की वीडियो बना ली बात करते हुए कि भाई किस तरह से डिग्री दिलवाओगे, कितने जल्दी टाइम में डिग्री दिलवाओगे, कौन कौन सी डिग्रीज आप हमें दिलवाओगे। उसके बाद जाकर वो न्यूज चैनल पर जाकर वो वीडियो चला दी गई। तो क्या इसमें एफआईआर होगी, पुलिस आपको अरेस्ट करेगी? कई सारे मामले आपको देखने को मिलेंगे, ऐसी वीडियोस बनी जाके न्यूज चैनल पर डालती पर अरेस्ट नहीं हुए, क्योंकि यहां पर दोस्तों कोई कंप्लेनेंट नहीं था, कंप्लेंट लेकर कोई पुलिस के पास गया नहीं था, तो एफआईआर भी नहीं हुई, ये मामला यहीं दब गया। दोस्तों इस तरह के केसेस में ज्यादातर लोग जो पुलिस के हाथ नहीं आते, फरार हो जाते हैं, वो बहुत टेंशन में बहुत परेशान होते हैं, क्योंकि ये किसी भी तरह से पैसे के लेन देन का मामला, पैसा तो इन्वॉल्व इन केसेस में होता ही है और बहुत ज्यादा डरते हैं वो लोग कि अगर पुलिस के हत्थे चढ़ गए, पुलिस हमें बहुत मारेगी पीटेगी, नए नए नाम उगलवाएगी। इस तरह के बहुत सारे सवाल लोगों के दिल में होते हैं। अपने देश में कानून दोस्तों वैसे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात कही है किसी विद्वान ने कि किसी भी सभ्यता में स्वास्थ्य, शिक्षा और न्याय मुफ़्त होना चाहिए। कि बहुत से गरीब लोग इसी बात में पिस जाते हैं, दब जाते हैं, क्योंकि उन्हें कानून के बारे में नहीं पता, अपनी लड़ाई कैसे लड़नी है नहीं पता, चार्जशीट में क्या कुछ होगा नहीं पता, पुलिस इन्वेस्टिगेशन कैसे करेगी नहीं पता, जब पुलिस उन्हें अरेस्ट करने आएगी तो पुलिस के पास क्या क्या चीज़ें हैं करने के लिए जो ड्यूटीज़ हैं। डीके बासु के जजमेंट में बातें बताई गई, अर्नेश कुमार के जजमेंट में बातें बताई गई, सतेंद्र कुमार अंटिल का जजमेंट आया उसमें बताया गया, सभी supreme court के जजमेंट है, उन जजमेंट्स को आप देखिए। अगर आप मेरी वीडियोस को लगातार देख रहे हैं तो भी आपको बहुत नॉलेज मिली होगी अपने इस तरह के केसेस को लड़ने की। दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, आप में से जितने भी नए वकील साहब हैं, कोई भी लॉ स्टूडेंट है, कोई भी अभी कानून की जानकारी ले रहा है या आपका सगा संबंधी जानकार कोई भी इस तरह के मामलों में अगर जेल में है या फिर आपके साथ ऐसी कोई घटना हुई है, आप कुछ भी पूछना चाहते हैं, कोई भी सवाल आपके दिल में है, दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करें, आपको रिप्लाई करेंगे। हो सकता है हमारे किसी रिप्लाई से आपकी कोई मदद हो सके, क्योंकि हम वो सब बता रहे हैं जो हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस है, ट्रायल कोर्ट में लड़ने का, high court लड़ने का, supreme court में लड़ने का। हम चाहते हैं कि आप अपने आप को कानूनी जानकार बना सके। अब आते हैं वीडियो पर वापस। पर दूसरी बात हम लोग दोस्तों इसके अंदर करते हैं कि अगर मान लीजिए किसी भी मीडिया पर्सन ने जाकर किसी भी institute वाले की वीडियो बना ली जिसमें वो सब कुछ बोल रहा है कि इस इस यूनिवर्सिटी से डिग्रियाँ दिलवाएँगे, इतने समय में दिलवाएँगे, ये खर्चा लगेगा, इतना पैसा होगा, ये सब वीडियो बनाने के बाद में उस वीडियो को जाकर दिखाया गया क्राइम ब्रांच में, जाकर दिखाया गया वहाँ पर डीसीपी को या फिर एसपी को या एसीपी को या फिर एसएचओ को, उस एरिया के थाने का जो एसएचओ होता है उसको। उसके बाद में शुरू होती है पुलिस की कार्रवाई। पुलिस अपनी एक रेडिंग पार्टी तैयार करती है, रेडिंग पार्टी लेकर जीडी एंट्री करने के बाद में सीधा पहुँचते हैं उस institute वाले के ऑफ़िस पर, जाकर वहाँ रेड मारते हैं। रेड मारने के बाद में बहुत सवाल जवाब होते हैं। वहाँ चार पाँच लोग और भी काम कर रहे थे उसके मालिक के अलावा, उसका मालिक वहाँ पर नहीं था। और ऐसे में बाकी सब लोगों को भी पुलिस पुलिस स्टेशन ले जाती है और जो भी कुछ बरामद होता है उसके ऑफ़िस से काफ़ी सारी मार्कशीट्स बरामद होती है, वो सब कुछ लेकर थाने पहुँच जाते हैं। अब जो आदमी है वो फरार है, जो उसका मालिक है institute का, बाकी और एक और जो पार्टनर था उसको पुलिस पकड़ लेती है। अब ऐसे में जेल जाते हैं दो लोग। कौन कौन जाते हैं? एक तो उसका पार्टनर जो बंदा फरार हुआ, जो institute के मालिक का पार्टनर है, और एक और आदमी जो वहाँ काम कर रहा था इंसेंटिव या फिर कमीशन बेस पर। दोनों को पुलिस अरेस्ट कर लेती है। अरेस्ट करते ही वहाँ पर उनके साथ रिमांड लिया जाता है, मारा पीटा जाता है और बाद में उनसे नाम उगलवाए जाते हैं। दोस्तों, ऐसे केस में मैं आपको बता दूँ, कई सारे नाम तो पुलिस ज़बरदस्ती उन लोगों को लेने के लिए बोल देती है, क्योंकि ऐसे में पुलिस जहाँ भी पहुंचेगी वहाँ पर अच्छी खासी सेटिंग होती है। अब पुलिस जब लेकर उसको पहुंचेगी जगह जगह पर तो नए नए एक्यूज इसके अंदर बनेंगे और ये चेन बनती जाती है। इन्वेस्टिगेशन का टाइम क्योंकि इसके अंदर चार सौ सड़सठ लगी है, इसीलिए इसमें इन्वेस्टिगेशन का टाइम 90 डेज़ का होता है। क्योंकि ये जो एफआईआर लॉन्च हुई थी, ये एफआईआर लॉन्च हुई थी 420, चार सौ सड़सठ, चार सौ अड़सठ, चार सौ इकहत्तर और 120 बी। मतलब इसमें जो लास्ट में जो 120 भी मैंने आपको बताया, षड्यंत्र करना, प्लानिंग करके लोगों को ठगना, तो ये भी इसके अंदर सेक्शन ऐड हुआ। फर्जी मार्कशीटें मिली तो 467 आएगा ही। फर्जी मार्कशीट देकर लोगों से ठगी कर रहे हैं, चार सौ कर रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर एक सवाल आता है, आप सभी लोगों के लिए सवाल है, मैं तीन सवाल पूछूँगा और कमेंट बॉक्स में अपने सवालों के जवाब देना जरूर, पता चलेगा कि वीडियो में आप कितना एक्टिव हैं। सबसे पहली बात कि दोस्तों चार सौ सड़सठ पुलिस ने लगा दिया, क्या जरूरी है कि वहाँ से मार्कशीटें बरामद हुई ही हो? उसके पास हो सकता है कोई मार्कशीट ही ना हो, बस उसने बात की थी, हो सकता है कि वो सिर्फ एडमिशन करवाता हो, तो ये मार्कशीट कहाँ से आई? सबसे पहली बात। दूसरी बात, अब जो इंसान फरार है उसे क्या करना चाहिए, क्योंकि पुलिस ने तो उठाकर बाकी लोगों को जेल भेज दिया। और तीसरा सवाल कि जब तक चार्जशीट लगेगी तब तक इन लोगों को वेट करना चाहिए या फिर बेल लगानी चाहिए। अब बढ़ते हैं आगे इसी एपिसोड में। तो पुलिस जब रिमांड लेती है, जगह जगह उनको लेकर घूमती है। मजिस्ट्रेट साहब से जाकर उन्होंने तीन चार दिन का रिमांड ले लिया। अलग अलग स्टेट में पुलिस उसको लेकर जाती है, जहाँ जहाँ वो नाम लेता है। वो बोलता है कुछ एजेंट लोग दिल्ली बैठे हैं, कुछ एजेंट लोग एमपी मध्य प्रदेश में बैठे हैं, कुछ एजेंट लोग हिमाचल प्रदेश में हैं। तो यूनिवर्सिटीज की जो मार्कशीटें मिली थी पुलिस को या जो उन्होंने प्लांट की थी, वहाँ वहाँ लेकर अब उसको जाया जाता है। ऐसे में बहुत सारी पैसे के लेन देन होते हैं अलग अलग तरह से, वो एक अलग एक एपिसोड है, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। अगर आप कमेंट बॉक्स में बताएँगे तो उस पर भी जिक्र करेंगे। तो दोस्तों ऐसे में होता क्या है कि जैसे ही चार्जशीट लगती है तो जो मेन एक्यूज है उसे भी बेल मिल जाती है। क्यों मिल जाती है? क्योंकि प्राइवेट यूनिवर्सिटी की मार्कशीटें थी, ऐसा कोई सीरियस ऑफेंस, बहुत आगे का बढ़कर ऑफेंस नहीं नजर आ रहा था जिसमें कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का फ्यूचर दाव पर लग गया हो। क्योंकि जो स्टूडेंट मार्कशीटें खरीदने आ रहे हैं वो कौन सा दूध के धुले हैं, क्योंकि वो लोग भी तो फर्जीवाड़ा कर ही रहे हैं ना, मतलब वो डॉक्यूमेंट्स को कहीं ना कहीं इस्तेमाल करेंगे, फर्जी डॉक्यूमेंट्स को। कभी भी जब आप दोस्तों फेक चीजों को जेन्युइन की तरह इस्तेमाल करते हो, यहाँ पर 471 लग जाता है आईपीसी का। सेक्शन बदल गए हैं, बीएनएस में सारे सेक्शन बदले जा चुके हैं। तो दोस्तों इस तरह के मामलों में पुलिस का बहुत ज्यादा एक्टिव हो जाना, एक्टिवली काम करना, जगह जगह रेड मारना, लोगों को उठाना और काफी सारे लोगों को छोड़ देना, उनका चार्जशीट तक में नाम ना आना, ये कोई भौचक्का करने वाली दोस्तों बातें नहीं है। ये इस तरह के मामलों में खास करके जहाँ पैसा इन्वॉल्व होता है, ऐसे मामलों में ये चीजें होती हैं। अब हम बात करते हैं उस आदमी की जो इंसान फरार था, जो भाग गया था, उसका क्या हुआ। दोस्तों उसमें क्या हुआ कि उसने पहले तो जाकर वहाँ पे बॉम्बे में, क्योंकि वो जो सेंटर था वो वहीं बॉम्बे का ही था, उसने बॉम्बे के ही सेशंस कोर्ट में जाकर anticipatory bail लगाई, जो कि बेल डिसमिस हो गई। उसने जाके हाई कोर्ट बेल लगाई, बेल जाके डिसमिस हो गई। तो इन पूरे सिनेरियो में लगभग लगभग चार पाँच महीने का टाइम हो चुका था, पर अभी भी 82 की प्रोसीडिंग नहीं हुई थी। मतलब वो पुलिस वालों के हो सकता है टच में हो। जब supreme court बेल लगाई गई तो supreme court जाकर उसे anticipatory bail मिल जाती है कुछ ग्राउंड्स पर, क्योंकि वो डेढ़ दो महीने से तो ऑफिस पर ही नहीं गया था। ऑफिस में क्या हो रहा था उसे पता नहीं था, कोई भी इंडिपेंडेंट विटनेस इस केस में था नहीं, सीसीटीवी फुटेज थी नहीं, पुलिस ने प्लान किया या नहीं ऐसा कुछ नहीं पता था, ज्यादा पुलिस यहाँ पार्टीज नहीं बना पाई, मार्कशीट्स कहाँ से आई, इन चीजों को भी पुलिस सही से प्रूव नहीं कर पा रही थी। इन चीजों को देखते हुए उसे supreme court से दोस्तों बेल मिल जाती है। तो दोस्तों ऐसे मामलों में जो एंड है, जहाँ से वो मार्कशीट्स बन के आई थी, पुलिस वहाँ तक नहीं पहुँच पाती है। अगर पहुँच गई थी यूनिवर्सिटी तक तो यूनिवर्सिटी के किसी व्यक्ति को क्या अरेस्ट किया? क्या उनमें से किसी को पार्टी बनाया? और अगर सेंटर ही छाप रहा था तो सेंटर के पास से प्रिंटर मिले होंगे, इंक मिली होगी, पेपर मिला होगा, वो सब चीज़ें नहीं है। तो दोस्तों, काफ़ी चीज़ें सोचने वाली होती है किसी भी केस को देखते हुए। आप एक ही नज़रिए से देखोगे कि ऐसा ही हुआ है तो आप सही से वकालत नहीं कर सकते, अच्छे से केस को प्रेजेंट नहीं कर पाओगे। हम जब भी अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के अनुसार जब केस को लड़ते हैं कोर्ट में तो देखते हैं पाँच सात साल कम से कम लग जाते हैं इन केसेस को डिसाइड होने में और सब लोग बरी हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि पुलिस ने अच्छे से इन्वेस्टिगेशन ही नहीं की, पुलिस के पास कॉन्क्रीट एविडेंस ही नहीं थे, पर क्योंकि पैसा इन्वॉल्व था तो पुलिस बहुत एक्टिवली काम कर रही थी। तो दोस्तों, ये सब चीज़ें भी बहुत ज़्यादा गौर करने वाली है। कोई भी किसी भी तरह के सवाल अगर दोस्तों आपके दिल में आते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें या दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करें। कुछ भी आप पर्सनली हमसे डिस्कस करना चाहते हैं, हम आपको रिप्लाई करेंगे। हो सकता है हमारे किसी रिप्लाई से आप अपने केस से बाहर निकल सके, आपको कोई मदद मिल सके। दोस्तों, अच्छा लगा हो आज का वीडियो, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि इसी तरह की लीगल अवेयरनेस की वीडियोस आप तक पहुँच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारी इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।